दोस्तों अभी हमने आपको महाराणा प्रताप जी का राजतिलक स्थली बताई, उसके बाद हम मायरा गुफा आपको बताई। तो अभी हम निकल चुके हैं गोगुंदा से haldighati वाले रोड पर, और अभी हमने यहाँ पर काफ़ी अच्छी छाँव देखी। क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो हमने कुछ सुस्ताने के लिए यहाँ जगह चुनी, तो काफ़ी हरी भरी जगह है और हम पानी की बोतल खाना वगैरह लेके आए, तो हम यहाँ पर लंच करते हैं। उसके बाद लंच करने के बाद हम haldighati की तरफ जाएँगे, जहाँ पर हम आपको काफ़ी अच्छे जो कुछ पॉइंट्स है जो हमारे पिछले वीडियो में छूट गए थे हम आपको बताने वाले हैं। तो अभी आप देखिए यहाँ का पूरा सीन कितना शानदार सीन है। ये क्या गांव जो है ना पूरे पर्वत पठार पर बसे हुए गांव है, पूरे अरावली रेंजेस है यहाँ पर। तो कहीं आपको उबड़ खाबड़ दिखाई देंगे, कहीं आपको समतल दिखाई देंगे, और यहाँ पर खेतों पर अधिकतर मोटर के सिवाय आपको रहर दिखाई देगी। तो काफ़ी नेचुरली यहाँ पर लगता है और इतना खूबसूरत एक गाँव है कि हम आपको बता नहीं सकते। और हमारी ये चेतक भी खड़ी है, तो चेतक का भी आराम हो जाएगा, हमारा भी आराम हो जाएगा। फिर हम लंच करते हैं, लंच करने के बाद हम सीधा हम निकलेंगे हमारे haldighati की तरफ। दोस्तों जैसा कि हम गोगुंदा से निकल चुके थे और अभी हम जा रहे हैं haldighati की तरफ। तो इस रोड में हम आपको इतने शानदार दर्रे दिखाई देते हैं और इतनी ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ दिखाई देती है। एक बार हम हमारे कैमरामैन बताने की कोशिश करेंगे। आप देखिए दूर दूर तक ऊंची ऊंची पहाड़ दिखाई देंगे। चूँकि ये haldighati के दर्रे ही हैं और इन्हीं दर्रों में महाराणा प्रताप उनके सिपाही रुका करते थे। और जहाँ तक हम haldighati तक जाएंगे हमको ये दर्रे मिलेंगे और इन्हीं दर्रों में से होते हुए हमको जाना पड़ेगा। तो काफ़ी एडवेंचर वाला रोड है, कितना शानदार व्यू है, दूर दूर तक अरावली रेंजेस आपको दिखाई दे रही हैं। अगर बारिश का मौसम हो तो यहाँ पर हरियाली इस सीन को चार चांद लगा देती है। तो चलिए चलते हैं आगे सीन को मज़े लेते हुए और हम चलते हैं haldighati की तरफ। बाकी सीन काफ़ी ज़ोरदार है और वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों फाइनली हम haldighati म्यूजियम के आ चुके हैं। ये haldighati म्यूजियम जो अपने लास्ट वीडियो में देखा था, और उसके बाद इधर चेतक स्मारक और ऊपर वहाँ पर कोई एक पॉइंट है जहाँ पर चेतक ने वो नाला पार किया था, तो हम वहाँ चलने वाले हैं। तो अभी आप देखिए ये पूरा haldighati का व्यू है, ये यार म्यूजियम हो गया, और ऊपर यहाँ पर पिक पॉइंट है जहाँ पर महाराणा प्रताप जी का स्टैचू बना हुआ है।
दोस्तों ये जो एरो बना हुआ है वहाँ पर चेतक की समाधि है। और जब हम ऊपर चढ़ते हैं, ऊपर हम पहले घाट सेक्शन के यहाँ पर आते हैं, तो यहीं पर वो चेतक द्वारा पार किया गया नाला है, जिसे आज यहाँ पर एक व्यू पॉइंट बनाया गया है। और उसके बाद ऊपर चढ़ोगे आप तो वहाँ पर आपको मुख्य स्मारक जहाँ पर महाराणा प्रताप जी का स्टैचू बना हुआ है वो दिखाई देगा। तो इस प्रकार ये चेतक का जो नाला है जो चेतक ने पार किया था, यह नाला एक अंदर की तरफ है, तो यहाँ पर काफ़ी कम लोग जाते हैं। और यहाँ का जो व्यू पॉइंट है, यहाँ का जो एक स्ट्रक्चर का काम चल रहा था वो भी आधा अधूरा ही है।
तो दोस्तों अभी चलिए चलते हैं haldighati में स्थित chetak nala की तरफ, जहाँ पर महाराणा प्रताप के वीर घोड़े ने महाराणा प्रताप को बचाने हेतु उस एक विशाल नाले को छलांग से पार किया था। ध्यान से आना हो।
आ जाओ पीछे पीछे। तो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी कम लोग आते हैं और यहाँ पर शायद ये कोई व्यू पॉइंट का काम चल रहा था, लेकिन काम पूरा हुआ नहीं। बाकी लोगों को पता भी नहीं है कि ये वही जगह है जहाँ पर चेतक ने नाला पार किया था। तो दोस्तों ये आप जगह देख पा रहे होंगे, ये वही नाला है जहाँ चेतक ने पार किया था। अभी तो समय के साथ ये इसका पूरा भौगोलिक परिवर्तन हो चुका है, लेकिन एक समय में काफ़ी विशाल नाला था, लेकिन अभी आपको छोटी सी एक खाई दिखाई देती है।
पंद्रह को महाराणा प्रताप की सेना और अकबर की विशाल सेना के बीच भिड़ंत हुई। इस युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप के सामने अकबर की विशाल सेना थी, तो भी महाराणा प्रताप की सेना ने अकबर की सेना को मुंह तोड़ जवाब दिया और इस युद्ध में एक तरफा जीत हासिल करी। इसी युद्ध के दौरान एक घटना देखने को मिलती है, जब महाराणा प्रताप का वीर घोड़ा चेतक मानसिंह के हाथी के सूंड में लगी तलवार से जख्मी हो जाता है और वह घायल हो जाते हैं। और इसी क्षण को देखते हुए सैकड़ों की संख्या में मुगल महाराणा प्रताप को घेर देते हैं। लेकिन इसी दौरान महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक ने अपनी बहादुरी और साहस का परिचय देते हुए सेना को चीरते हुए महाराणा प्रताप को सुरक्षित स्थान पर लेके जाते हैं। इसी दौरान वो देखते हैं कि सामने एक बरसाती नाला आता है जो लगभग 26 फीट चौड़ा है। महाराणा प्रताप का वीर घोड़ा चेतक जो तीन पांवों से चल रहा था, उनका एक पांव कट चुका था। इसके बावजूद भी वो महाराणा प्रताप को लेकर 26 फीट चौड़े नाले को कूद गए थे और नाले को पार करने के बाद चेतक ने अपने प्राण की आहुति दे दी। इस प्रकार उन्होंने महाराणा प्रताप की जान बचाई थी। तो दोस्तों ये वही नाला है जहाँ महाराणा प्रताप के वीर घोड़े चेतक ने छलांग लगाई थी। हालांकि भौगोलिक परिवर्तन के अनुसार यह जगह थोड़ी सी चेंज हो चुकी है और जो नाला 26 फीट चौड़ा था आज हमको छोटा सा दिखाई देता है, लेकिन ये वही जगह है जहाँ महाराणा प्रताप के घोड़े ने महाराणा प्रताप को बचाने हेतु छलांग लगाई थी।
दोस्तों काफ़ी गर्मी है, लेकिन यहाँ आने के बाद हमको वो गौरवशाली इतिहास जो हमको जानने को मिला, काफ़ी गौरवान्वित अपने आप को महसूस कर रहे हैं। काफ़ी अच्छी जगह है, पूरा बीहड़ है, पूरा जंगली इलाका है। और ये बात अच्छी नहीं लगी कि यहाँ पर एक व्यू पॉइंट का काम चल रहा था, जो हमको किसी ने बताया कि यहाँ पे व्यू पॉइंट का काम चल रहा था, लेकिन ये काम पूरा नहीं हुआ और अभी भी आधा अधूरा काम ही है। अगर ये काम पूरा हो जाता तो लोग आराम से आकर यहाँ पर व्यू पॉइंट के माध्यम से चेतक नाले को देख सकते थे, क्योंकि chetak nala एक ऐसी जगह है जो महाराणा प्रताप और haldighati से जुड़ा हुआ है और महाराणा प्रताप के जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। क्योंकि हमने लोगों से पूछ पूछ के हमने तो chetak nala निकाल लिया और हम chetak nala देखने के लिए आ गए, लेकिन काफ़ी लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है तो वो यहाँ तक नहीं पहुँच सकते। तो बाकी हमको यहाँ आने के बाद काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप भी आओ तो आपको haldighati पर चढ़ते समय आपको साइड में आपको एक रास्ता दिखाई देगा, उसके माध्यम से आप यहाँ पर आ सकते हो।
दोस्तों अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और हम आपको हमारे द्वारा बताया गया इतिहास आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच में इतनी महत्वपूर्ण जानकारी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। काफ़ी मशक्क़त के बाद हमने जगह ढूंढी और एक वीडियो बनाया। काफ़ी गर्मी है उसके बावजूद हमने लगातार अपना कंटेंट जारी रखा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री महाकाल।